और अभी एक हैंसला भी माननिय सर्वोचिनेल्या का आया है जो सोसो इंकम को लेकर के हमने अपने परदेश के गरीब विद्वाओं गरीब अनाथ बच्चों और दस्कों से सरकारी नौक्रियों से वंचित गरीब परिवारों के सदस्यों वीमुक्त जातियों और गमंतु जातियों के उन गरीब परिवारों को जो नए तो इस जुलकास्ट में आते हैं और नए ही बैकवर्ड कलास में आते हैं तथा कच्चे करमचारी जो अनुभव के अधार के उपर हमने कुछ अंक हमने देने के हमारी वर्ष दो हजार ठारा से चली आ रही सुनीती को के उपर आज सुप्रीम कोर्ट का फैंसला आया है इस फैंसले का हम सम्मान करते हैं अगले सौ दिनों में मैंने पिछले दिनों ये बात कही थी कि हम हर्याना में पचास हजार भर्टियें करेंगे हम उन पचास हजार भर्टियों का आने वाले समय में ये संकल्प लेते हैं कि हम उसको पूरा करेंगे प्रंतु आपके माध्यम से आज मैं पांच बातें हरियाना के जनता के सामने पहुँचाना चाहता हूँ हमारी समाजिक आर्थिक नीटी अंतोध्या पर अधारित है हम इस नीटी पर अडिग थे अडिग रहेंगे अडिग है जिन हजारों युवाओं ने आज इस नीटी के बल पर हरियाना सरकार में जोइनिंग की है किसी को भी निकलने नहीं दिया जाएगा आज इस फैंसले से सीटी के एकजाम पर कोई स्वाली अनसान नहीं है कॉंग्रस के लोग इस फैंसले पर उच्छी राजनीती के लिए उल्टे सीदे ब्यान बाजी कर रहे हैं वो जूट फलाने का काम कर रहे हैं वो भ्रम फलाने का काम कर रहे हैं यदि कॉंग्रस के लोगों को इन गरीब विद्वाओं गरीब अनाथ बच्चों बिना नौकरी वाले परिवारों कच्चे करमचारियों विमुत जातियों के युवाओं के खिलाप हैं तो इस पर विचार करें मैं कॉंग्रस के लोगों कहना चाहता हूं वो इस पर विचार करें क्योंकि हमारी सरकार गरीबों के हकों के लिए लड़ रही है हम इनको अगर जुरूर्त पड़ी एक विधेक विधान सभा में लाकर के लेकर के आएंगे तांकि गरीब वेक्ति के लिए जो अंतोद्य की भावना से हमारी सरकार ने जो गरीब वेक्ति को लाब दिया है हमारी सरकार मजबूती से उन गरीब लोगों के साथ खड़ी है तस से मस नहीं होगी चाहे हमें रिव्यू प्रिटीशन में जाना पड़े चाहे हमें विधान सभा में विधेक लेकर के आना पड़े हम गरीब लोगों के साथ हैं प्रंतु पिछली सरकार के दौरान जो कॉंग्रस के लोग आज उन ग्रीब लोगों के अगर किसी के प्रिवार में नौकरी नहीं है प्रिवार ग्रीब आनाथ है माबाप नहीं है घर में कमाने वाला कोई नहीं है अगर इस योजना के माध्यम से उस प्रिवार में अगर दीपक जला है अगर परकास हुआ है तो कॉंग्रस के लोगों को इतना उतसाहित होने की अवश्यक्ता नहीं है अगर वो इतना उत्साहित हो रहे हैं तो ये कॉंग्रेस के लोग ये गरीब के विरोधी हैं ये सपर्ष्ट इनके इस ब्यानों से दखाई दे रहा हैं मैं उनको आइना भी दखाना चाहता हूं जो लोग ट्वीट करके बात करते हैं जो लोग इस फैंसले के उपर ब्रहम की स सिती पैदा कर रहे हैं इनकी सरकार में सरकारी नोकरियों लेने के अंदर भाई बती जवाद एक दम सर उठा करके दखाई देता था खेतर वाद जातिवाद का बोल बाला था यह कॉंग्रस की सरकार के अंदर था नोकरियों की बोली लगती थी जिनके पास ज़्यादा पैसा होता था या जितनी ज़्यादा पहुंच होती थी उसी को ही नोकरी मिलती थी इससे योग्य युवाओं में हतासा और निरासा ये कॉंग्रस के समय में युवाओं के अंदर पनप गई थी युवाँ पढ़ने के तरफ नहीं इनके चक्र काटने में लगा रहता था माबाप भी इनके चक्कर काटने में लगा रहता था और अपने पड़ोस गाम के लोगों को भी ले करके इनके चक्कर काटता रहता था कि हमें नौकरी मिल जाए यहालात इनके समय के अंदर था प्रांतु ग्रीव एक्ति को जिसके पास पैसा नहीं होता था बहुत सारा बड़ा वरगे कैसा था जिसके पास देने के लिए वोट तो थी प्रांतु इनके पास उनको देने के लिए नौकरी नहीं थी किसी भी ग्रीव एक्ति को जिसके पास पैसा नहीं था एक भी बच्चे को इन्होंने नौकरी नहीं दी क्योंकि पर्ची और खर्ची से नौक्रियें लगती थी नौक्रियों की बोलियें लगती थी ग्रीव यक्ति की पहुंच से नौक्रिये दूर थी प्रंतु अगर आज हम देखे हमने योग्यता के धार पर बिना पर्ची बिना खर्ची के एक लाख 32,000 नौकरिये देने का काम किया है एक लाख 32,000 जो लोग ट्वीट करके वावाही लूट रहे हैं उन ग्रीबों का अपनी सरकार के अंदर तो मजाग करते थे अगर हमने उनको कहीं ग्रीब व्यक्ति की हमारी सरकार ने चिंता की है ग्रीब व्यक्ति के साथ हमारी सरकार खड़ी है तो उसको लेकर के भी इनके पेट में दर दो रहा है हमारे युवाओं में आज एक नई आसा और विश्वास का संचार हुआ है वे नौकरी पाने के लिए किसी नेता की दलीज के उपर हाथ नहीं भलाना पड़ता आज अपना स्वाभिमान से सर उंचा करके मेरा युवाओं आज हर्यान सरकार की नौकरी ले रहा है ये विश्वास जगाया है पहले तो वो सिफारिस ढूंडते थे और आज लाइबरेरी ढूंडते हैं ये यंतर कॉंग्रेस की सरकार में और हमारी सरकार के अंदर आया है और मैं ये भी बताना चाहता हूं कि हमारे हाई कोट की डबल वैच ने भी साथ दिसंबर दो हजार अठरा को माननिया उचनियल्या ने सरकार के समाजिक आर्थिक धार पर हमने जो पांच चंक दिये थे जिसका प्रावधान किया था उसकी सरहना भी की थी ये हाई कोट ने की थी मैं बताना चाहूंगा कि हमने अंतोध्या के संकल्प को पूरा करने के लिए कमजोर वरग के पांच अतिरिक अंक देने की नीती दो हजार ठरा के अंदर ये हमने बनाई थी और इस नीती के कर्ण हजारों ग्रीब युवाओं तथा कच्चे करमचारियों को पकी सरकारी नोकरी मिली है इससे आहात हो करके कॉंग्रस द्वारा प्रोयोजित भरती रोको गैंग समय समय पर इस नीती के रास्ते में रोडे अटकाता रहा है मैं उनको कहना चाहूंगा कि ये ब्रहम भैलाने का प्रयास ने करें सरकारी नोकरी ये देते समय हमने पर देश के गरीब परिवारों का भी पूरा ध्यान रखा है हमारी सरकार गरीब के साथ खड़ी है इसलिए हमने जिनके परिवारों में कोई भी सरकारी नोकरी में नहीं है उन उमीद्वारों को सरकारी नौकरी में समाजिक आर्थिक मान दंड के अधार पर पांच चंक देने का प्रावधान किया था कॉमन पातरता प्रिक्षा का पेपर तीन वर्षों के लिए मानन्या है जो हमने पेपर सीटी का लिया उस सीटी के अंदर ये हमारे कॉंग्रस के एक ऐसे नेता है जिसको जानकारियें भी अदूरी रहती है और वो एकदम से कोई भी निर्णे आता है उस निर्णे की जड़ों में जाने की विज़ाई तुरंत एकदम ब्रहम की स्थिती और जूट फलाने का काम करता है और उस व्यक्तिन मैं हरान हूँ मैं हरान इस बात से हूँ कि वो बुद्धी जिवी भी बनता है प्रंतु किस परकारक से वो एकदम से उतावला हो जाता है मैं तो ये कहना चाहूँगा कि एक कॉंग्रेस की सरकार ये अपने गिरे भाह में जांक करके देखे अपने समय के कारेकाल को जिस कारेकाल के अंदर वो मंत्री भी रहा है जिस कारेकाल में इस विधान सभा का सदस्य भी रहा है ट्वीट करके सुर्जे बड़ा साब ने ये अरोप लगाए हैं उन्होंने कहा कि ग्रुप डी में तेरा लाख पचास हजार अबयार्थियों ने रिजिस्टेशन किया और जिसमें तेरा हजार छेस्टावन कुल पद थे बिल्कुल ठीक कहा हम इसका विरोध नहीं कर रहे हैं परन्तु मैं उसको बताना चाहता हूं कि तेरा हजार तेरा लाख पचास हजार अबयार्थियों इसमें रिजिस्टेशन किया साड़े नौ लाख युवाओं ने पेपर में उन्हेंने सीटी का पेपर दिया और चार लाख भीश हजार युवाओं ने क्वालिभाई किया जो मैंने कहा है कि यो तीन वर्ष के लिए मानने है और इस पेपर में कोई भी सोसो इंकम का स्वाल ही नहीं है सीटी से ही हम अगर किसी डपार्डमेंट के अंदर कहीं अवश्यक्ता पड़ती है तो हम इसी सीटी से जिनोंने क्वालिभाई किया है इसी से उठा करके ही उन बच्चों को रोजेस्ट करने का काम करते हैं ऐसे ग्यारा हजार युवाउं ने अपनी नौकरी को जुएन किया है और उसमें से दो हजार च्छेसो स्तावन ऐसे बच्चे थे कि जो इस सोसो इंकम के कारण वो जुएन करने थे प्रंतु अभी हमने इन बच्चों के रिजल्ट को रोका हुआ था हमने उनको जुएन नहीं किया और ग्यारा हजार जो बच्चे हैं जिन्होंने जुएन किया है उनको किसी परकार की कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि वो ब्रहम की स्थिती ना भलाए एक दम ही वो उताबला हो जाता है अरे अपने गिरेवहा में तो जहाक दू पहले तेरी सरकार क्या काम करती थी तेरी सरकार के अंदर तो जिसमें तू मंत्री था किस परकार से नौक्रिय विक्ती थी उसका को नहीं था और कोर्ट इनको आईना दखाने का काम करता था उन बच्चों को भी बाहर करता था प्रंतु आज मैं ये बात कहने के लिए आया हूँ कि इन 11,000 बच्चों को किसी परकार की कोई भी दिक्कत समस्या नहीं है ये मैं कहने के लिए आया हूँ और जहां तक इन्होंने एक और बात की है ग्रुप सी की ग्रुप सी की भी इसने ट्विट करके क्योंकि ये उसकी जानका ही तो इसको तिनी है ऐसी इनके मुख्या है पार्टी के उसको भी कोई लिख करके दे देता है और वो पढ़ करके बोल देते हैं सेम पुजिशन इसकी है य भी उसको कोई लिख करके देता है उसको पड़ देता है उसकी जानकारी में नहीं जाता है जूट फलाना है क्योंकि DNA के अंदर है जूट फलाना और उसको लेकर के लगाता ये जूट फलाने के अंदर लगे हुए हैं इन्होंने जो गुरुप C की नौकरियों के बारे में भी बात कही है इसमें दस हजार से अधिक युवाओं ने दो हजार पदों के लिए पेपर दिया ओभी सीटी से यह सीटी का दूसरा भाग है और यह भाग वो है जिसमें टेक्निकल बच्चे आते हैं और जब इनको बुलाया गया क्योंकि उसके अंदर फोर टाइम हम बच्चों क बलाते थे सीटी के अंदर हमारे पास इतने बच्चे ही नहीं थे क्यों फोर टाइम हम बलाएं यह इसको जानकारी भी नहीं है इस बात कि हम जितने बच्चे हमें बुलाने थे उतने बच्चे क्वालिफाई नहीं किये क्योंकि उसमें कोई यह है कोई लैब अटेंड़ व अदर शामिल किया उनका पेपड लिया और उस पेपड के अधार के उपड ही हमने उनको इसके अंदर इस्ट किया है अगर कोई इसके अंदर दिख्कत आती है यह बच्चे ज़्यादा नहीं है इनका पेपली होगा निन मेंसे ही Do और यह ही कहने के लिए आया हूं कि ये लोग अपने गिले भाव में जहां करके नहीं देखते जो हलात इन्हों ने हरियाना परदेश के युवाओं के माबाप की की आज अगर ग्रीब को कोई लाव सरकार ने योजनावत तरीके से किया है यह हमारा कमिंटमेंट है मैं फिर दवारा दोरा रहा हूं कि हम ग्रीब के साथ खड़े हैं हमारी सरकार वो ग्रीब के ही तेशी सरकार है अंतोद्य की भावना से हम काम कर रहे हैं और उस अंतोद्य की भावना के अंदर हमारी सरकार मजबुती से ग्रीव के साथ है ये बात मैंने कहनी थी और उन बच्चों को किसी बरकार की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है जो ये ब्रहम की स्थिती भला रहे है इनकी तरफ ध्यान देने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये लोग वावाही लूटने का काम करते है सबी बच्चों को निश्चेंत रूप से वो जहां पर भी है वो लगे रहें उनको किसी बरकार की कोई दिक्कत परसंनी नहीं करते है